हेलो सारे प्यारे बंधुओं, कैसे आप सब लोग? मैं अंकित जैन स्वागत करता हूं KotaMentrs के चैनल पे आप लोगों का। ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, जैसा कि आपने थंबनेल डिस्क्रिप्शन में देख लिया होगा। हम रोड मैप डिस्कस करने वाले हैं Physics का 2025 के लिए, कैसे आपके चांसेस को हम हाई चांसेस में कवर कर सकते हैं to get 98 99 percentile in span of next three and three half months. कैसे हम अगले 13-14 हफ्तों के अंदर JEE को क्रैक कर सकते हैं बहुत अच्छे स्कोर के साथ। वो सारे स्टूडेंट जो बहुत अच्छी तैयारी में अभी नहीं है, जिनको समझ नहीं आ रहा कि अब अगले हफ्तों को हम कैसे यूटिलाइज करें, तो उन लोगों के लिए वीडियो बड़ा ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो Physics का कैसे हम प्लान करने वाले हैं, आइए इस रोड मैप को डिस्कस करते हैं। सबसे पहला पार्ट जो हम यहां पर डिस्कस करने वाले हैं वो है 2024 जो पिछले साल पेपर हुआ उसका एनालिसिस क्या है। तो अगर हम उसको शिफ्ट वाइज हमने एनालाइज किया और आप लोगों के लिए एक ब्रेकेज लेकर के आए हैं। अगर आप गौर से देखेंगे तो इसके अंदर हमने मेंशन करने की कोशिश की है कि जितने भी शिफ्टों में पेपर हुआ है उनमें ऑन एन एवरेज कितने क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो ये जो कलेक्टिवली दिखा रहा है कि यूनिट्स एंड मेजरमेंट के अंदर लगभग 14 क्वेश्चंस आए हैं, मोशन इन 1D में 12 क्वेश्चंस आए हैं, मोशन इन 2D कम पूछा गया है रिलेटिवली, लॉज ऑफ मोशन बहुत ज्यादा पूछा गया है, 16 क्वेश्चंस आए हैं, वर्क पर एनर्जी ठीक ठीक पूछा गया है, 9 क्वेश्चन आए, सेंटर ऑफ मास काफी सारा पोर्शन हटा था तो इसलिए इसको कम पूछा गया है, रोटेशनल अगेन बड़ा चैप्टर है लेकिन ठीक 10 क्वेश्चन पूछे गए हैं, ग्रेविटेशन एक बहुत छोटा चैप्टर है लेकिन 10 क्वेश्चन इससे पूछे गए जिसको बहुत बड़ा बना देता है इसको चैप्टर को वेटेज के हिसाब से। आप देख सकते हैं फ्लूइड से मैकेनिकल प्रॉपर्टीज ऑफ सॉलिड से भी ठीक ठाक नाइन नाइन क्वेश्चंस पूछे गए हैं। थर्मल प्रॉपर्टीज ऑफ मैटर बहुत ज्यादा पूछा नहीं गया है लेकिन उसको कंपनसेट किया है। अगर आप यहां पे गौर से देखें तो एक थर्मोडायनेमिक्स में और दूसरा केटीजी ने, केटीजी से अगेन एक छोटा यूनिट है लेकिन बड़े सारे क्वेश्चन 12 क्वेश्चन पूछे गए तो बहुत इंपॉर्टेंट बना देता है इसको। ऑसिलेशन वेव से दोनों से क्वेश्चन आए हैं, 8 6 मतलब लगभग एक क्वेश्चन पर शिफ्ट आया देखा गया है। तो ये है 11th का एनालिसिस। ऐसे अगर अपन 12th का एनालिसिस देखें तो अगेन इलेक्ट्रोस्टैटिक्स का जो दो पोर्शन हम पढ़ते हैं, electric charge and field and capacitor and potential, इससे आप देखेंगे तो लगभग 26 क्वेश्चन है, बड़ा इंपॉर्टेंट पोर्शन ये बन जाता है। अगेन करंट इलेक्ट्रिसिटी अगर आप देखें इसके मुकाबले 1/3 है जो टाइम लगता है, लेकिन इसमें 26 है और इसमें इकलौते में 25 क्वेश्चंस आए हैं। तो करंट इलेक्ट्रिसिटी अगेन एक बहुत हैवी वेट चैप्टर बन जाता है, आपको जरूर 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 करना चाहिए। Next moving charge and magnetism एक बहुत ही लवेबल पोर्शन जिसका क्वेश्चन बहुत आसानी से हो जाता है, 15 क्वेश्चन पूछे गए। मैग्नेटिज्म मैटर वाला जो पोर्शन है जो कि कहने को हट गया था लेकिन कुछ एक शिफ्ट में गलती से आ गया, पता नहीं कैसे आ गया, दो क्वेश्चन देखे गए हैं तो इसका लेकिन ज्यादा पेन लेने की जरूरत नहीं है। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन अगेन एक बड़ी यूनिट है लेकिन सिर्फ 9 क्वेश्चन देखने को मिले हैं, जबकि ऑल्टरनेटिंग करंट छोटा लेकिन बड़ा धमाका है, ये भी हर शिफ्ट में लगभग एक क्वेश्चन ऑल्टरनेटिंग करंट से जरूर देखने को मिला है, तो इसको भी आपको बहुत बढ़िया से प्रिपेयर करना चाहिए। ये भी एक हैवी वेट कह सकते हो चैप्टर है, है लाइट लेकिन हैवी वेट है। अगेन ईएम वेव्स हर शिफ्ट में एक क्वेश्चन है भाई साहब, तो इसको भी जरूर प्रिपेयर करना चाहिए। रे ऑप्टिक्स बड़ी यूनिट है लेकिन लगभग हर शिफ्ट में क्वेश्चन ऑलमोस्ट है, 11 क्वेश्चन, मतलब हर शिफ्ट में एक क्वेश्चन मान सकते हो। वेव ऑप्टिक्स अगेन आप देख सकते हो रे ऑप्टिक्स के मुकाबले छोटा है लेकिन इसमें 12 क्वेश्चन है बराबर, तो इसको जरूर करना चाहिए। ये भी एक हैवी वेट आप मान सकते हो यूनिट है। Dual nature of radiation, atom, nuclei, अगर आप इन तीनों को कलेक्टिवली देखोगे तो 28 क्वेश्चन बन रहे हैं, जो कि एक बड़ा हाई पोर्शन मान सकते हो। तो इन तीन चीजों को भी आपको प्रिपेयर जरूर करना चाहिए। लास्टली सेमीकंडक्टर, जो कि मैक्सिमम पोर्शन हट गया था ट्रांजिस्टर के बाद का, फिर भी इससे 10 क्वेश्चन देखने को मिल रहे हैं, मतलब अगेन इसको बड़ा इंपॉर्टेंट बनाता है। और हमारे जो एक्सपेरिमेंटल स्किल्स वाला पोर्शन है, इससे भी लगभग 6 क्वेश्चन देखे गए। एक्सपेरिमेंटल स्किल्स में कोई अलग से चीज नहीं है, विद इन दी चैप्टर जो जो एक्सपेरिमेंट्स होते हैं, ठीक है, उन पर हुक्स लॉ मान लीजिए, स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व के ऊपर बात कर लीजिए, कैपिलरी रिएक्शन मान लीजिए, तो उन सबको यहाँ पर काउंट करके एक्सपेरिमेंटल स्किल्स में लिया गया है। लगभग एक क्वेश्चन पर शिफ्ट यहाँ से भी आप देख सकते हो। तो ये है Physics का ईयर वाइज वेटेज, कैसे कहां पर क्या एनालिसिस है। अगेन अगर देखा जाए तो 4-5 यूनिट जो उभर के निकल के आई हैं 11 से, वो एक यूनिट्स एंड मेजरमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है, मोशन एंड 1D बहुत इंपॉर्टेंट है, लॉज ऑफ मोशन बहुत इंपॉर्टेंट है, rotational centre of mass combinedly ठीक ठीक है, ठीक है, ग्रेविटेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, मैकेनिकल प्रॉपर्टीज ऑफ सॉलिड बहुत इंपॉर्टेंट है, छोटा पोर्शन है, थर्मोडायनेमिक्स केटीजी बहुत इंपॉर्टेंट है, ऑसिलेशन वेव्स है, आता है तो अच्छी बात है, लेकिन एक बार साइड पर रख सकते हैं। ट्वेल्थ वाले अगर अपन पोर्शन में जाएं तो अगेन हमने देखा वहां पर इलेक्ट्रोस्टैटिक्स वाला पोर्शन बहुत इंपॉर्टेंट है, करंट इलेक्ट्रिसिटी इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है इनफैक्ट। आगे चलें, मूविंग चार्ज एंड मैग्नेटिज्म बहुत इंपॉर्टेंट है, फिर एसी बहुत इंपॉर्टेंट है, बाकी तो आप करते ही हो प्रिपेयर, बट इनको आपको हाईलाइटेड फॉर्म में करना चाहिए। ईएम वेव्स बहुत इंपॉर्टेंट है, पूरा वेव ऑप्टिक्स अगर आप ले लें तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, आपका पूरा जो एटम वाला पार्ट है मॉडर्न, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये यूनिट्स अगर आप बहुत ध्यान से करते हैं तो आपके बहुत हाई स्कोर करने के चांसेस बन जाते हैं। 98 99 परसेंटाइल तक पहुंचना Physics में बहुत आसान बन जाता है अगर आप सिर्फ इन यूनिट्स को भी ढंग से प्रिपेयर कर लें। अब प्रिपेयर करें कैसे सर?
कैसे डिवाइड करूं आने वाले टाइम को अगर मैं खुद से सेल्फ स्टडी मोड में हूं, क्योंकि इस साल बहुत सारे स्टूडेंट्स हम देख रहे हैं सेल्फ स्टडी मोड में है, तो हमें कैसे प्रिपेयर करना चाहिए सर, थोड़ा सा आप अगर अभी से भी प्लान बताएं तो कैसे होगा। तो अगले तेरह हफ्ते का लगभग जो हमारे पास आज से जेईई मेन फर्स्ट अटेम्प्ट देखें तो लगभग चौदह हफ्ते के आसपास है, तो हमने तेरह हफ्ते लिए हैं। उन तेरह हफ्तों को हम कैसे यूटिलाइज करते हैं, अगर आज से भी कोई स्टूडेंट स्टार्ट करे तो भी वो वीकली सिर्फ दो यूनिट लेकर के, दो चैप्टर लेकर के करे तो भी कवर कर सकता है। सर दो हफ्ते में दो चैप्टर करके भी बात बन सकती है, बिल्कुल बन सकती है। आइए देखिए, सबसे पहले जो मैंने पहला वीक लिया है इसमें दो बड़े इंपॉर्टेंट यूनिट्स हैं। अगर आप देखो यूनिट्स इन मेजरमेंट और मोशन इन वन डी। तीसरा एक और डाल दिया मोशन इन टू डी, क्योंकि पूरा एक काइनेमेटिक्स का पोर्शन एक साथ कवर कर लोगे आप तो हो जाएगा। तो पहला वीक थोड़ा आपका बड़ा इंपॉर्टेंट बनता है, स्ट्रेसफुल बनता है, तो इसको बहुत ध्यान से करना होगा। आप लगभग इसके अंदर दो से तीन दिन दीजिए, ठीक है, लगभग इसके अंदर दो दिन दीजिए और एक से दो दिन मोशन इन वन डी के अंदर दीजिए, तो आप इस यूनिट को बहुत आसानी से कर लेंगे और ये बहुत ही हाई स्कोरिंग वीक होने वाला है, जैसा कि आपने वेटेज में भी देखा। नेक्स्ट अगर हम नेक्स्ट वीक पे चले तो अगले वीक में हमें क्या क्या करना चाहिए, तो अगेन इस वीक में मैंने लॉज ऑफ मोशन लिया है, साथ साथ वर्क पर एनर्जी ले लिया है। ये दोनों भी बहुत इंपॉर्टेंट यूनिट्स हैं, खासकर लॉज ऑफ मोशन आप देख सकते हैं कितने सारे क्वेश्चन पूछे गए, बट साथ में वर्क पर एनर्जी भी कर लेंगे। साढ़े तीन साढ़े तीन दिन अगर आप देंगे लगभग सात में से, तो आप इन दोनों यूनिट्स को आसानी से कवर कर लेंगे। मुझे लगता है दोनों में बराबर सा टाइम लगेगा। नेक्स्ट वीक में हम चलते हैं, तो इसमें मैंने एक बड़ी यूनिट एक छोटी यूनिट ली है, लेकिन अगेन वेटेज वाइज देखेंगे तो मैकेनिकल प्रॉपर्टी ऑफ सॉलिड का ज्यादा वेटेज है सेंटर ऑफ मास के मुकाबले, ठीक है, लेकिन प्रिपेयर करने में उल्टा हो जाएगा। सेंटर ऑफ मास को लगभग आपको तीन दिन से चार दिन देने पड़ेंगे, इतनी सारी चीजें, जबकि मैकेनिकल प्रॉपर्टीज ऑफ सॉलिड दो से तीन दिन में बहुत बढ़िया लेवल पे प्रिपेयर हो जाएगा। तो मैं आपको बोलूंगा मैकेनिकल प्रॉपर्टीज ऑफ सॉलिड को बहुत अच्छे से कर लीजिएगा, इसलिए मैंने इसको सेंटर ऑफ मास के साथ पहले डाल दिया है, ठीक है। नेक्स्ट हमने वीक लिया रोटेशन और ग्रेविटेशन। रोटेशन कहने को अगेन तीन से चार दिन लेगा प्रिपेयर होने में, जबकि ग्रेविटेशन बहुत आसानी से दो दिन में, मैक्सिमम तीन दिन में प्रिपेयर हो सकता है। तीन दिन इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि पूछा बहुत गया है यार, पूछा बहुत गया है, तो आपके बहुत सारे पीवाईक्यूज हो जाएंगे करने के लिए। दो हज़ार तेईस चौबीस में तो बहुत ही बार पूछा गया है, तो पच्चीस में भी इस पे सवाल आने के बहुत सारे चांसेस है। तो ये मेरा एक बहुत हैवी ड्यूटी चैप्टर है, तो इसको मैंने देखने में हैवी ड्यूटी चैप्टर के साथ रख दिया है। वेटेज वाइज ये वीक भी बहुत इंपॉर्टेंट है। वीक ऑन वीक आप करोगे ना, आपको लगेगा यार मैं बहुत प्रोग्रेस कर रहा हूं, तो मैंने इसी हिसाब से चीजें ली हैं। Next fluid and KTG. Fluid time ले कंज्यूमिंग है, लेकिन केटीजी बहुत जल्दी प्रिपेयर हो जाएगा। बहुत थोड़े मोड़े से फॉर्मूले हैं, लेकिन आप देख सकते हैं पूछा बहुत गया है, तो आप फ्लूइड को तीन दिन और से चार दिन दीजिएगा, क्योंकि प्रोफाइल्स बहुत सारी हैं, जबकि केटीजी तो दो दिन में ही प्रिपेयर हो जाएगा, मैक्सिमम तीन दिन जाएं तो जाएं, ठीक है, प्रैक्टिस में जाएंगे तो जाएंगे, वरना आप आसानी से इसको कर सकते हैं।
ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट मैंने पूरा एक साथ ले लिया है क्या, थर्मो वाला maximum portion, thermal properties of matter और thermodynamics. Thermal properties of matter मुश्किल से दो दिन लेगा, थर्मोडायनेमिक्स भी मेरे हिसाब से तीन दिन लेगा मैक्सिमम। आपके पास यहाँ टाइम बचेगा, तो अगर पिछले किसी वीक में कोई ऐसा पोर्शन रह गया जिसको आप कवर नहीं कर पाए हो तो टेंशन मत लेना, जहां पे मैंने फिलर स्पेस छोड़ी है जहां पर आप उसको उस बैकलॉग बन जाए तो कवर कर सकते हो। बीच बीच में मैंने जानबूझ के कुछ कुछ वीक्स में टाइम छोड़ा है ताकि प्रीवियस जो हैवी वीक था उसको आप यहां कंपनसेट कर पाओ। नेक्स्ट, नेक्स्ट हमने लिए ऑसिलेशन एंड वेव्स। ऑसिलेशन मुश्किल से मुझे लगता है दो दिन लेगा, वेव मुश्किल से तीन दिन लेगा, तो यहां पर भी पांच दिन का है तो दो दिन बचते हैं आपके पास। अगर आप स्मार्टली तैयार करोगे तो दो से तीन दिन में आप आराम से ऑसिलेशन और दो से ही तीन दिन में वेव्स प्रिपेयर कर सकते हो जेईई मेन लेवल पे। फालतू के चीजें मत कीजिएगा, डॉपलर हट गया है मत कीजिएगा, ठीक है। डॉपलर बड़ा इंपॉर्टेंट पार्ट था बट वो हट गया है, तो आप वेव्स को आराम से तीन दिन में प्रिपेयर कर सकते हो एंड ऐसे ही ऑसिलेशन को दो दिन में प्रिपेयर कर सकते हो, तो दो से तीन दिन में भी ये आप प्रिपेयर हो जाओगे। वीक सेवन पे हम पहुंच चुके हैं, सात हफ्ते में लगभग आपकी पूरी इलेवेंथ कवर हो चुकी है दोस्त, लगभग सात हफ्ते में कवर हो चुकी है। वीक एट से अब हम घुस चुके हैं ट्वेल्थ के अंदर। वीक एट मैंने पूरा का पूरा एक यूनिट को दिया है, जैसा कि आपने देखा था जिसपे बहुत सवाल आए हैं, दैट इज इलेक्ट्रोस्टैटिक्स, जिसको हम दो पोर्शन में एनसीईआरटी के हिसाब से बात करते हैं। एक है इलेक्ट्रिक चार्ज एंड फील्ड, दूसरा पोटेंशियल एंड कैपेसिटर। तो इस पूरी यूनिट में टाइम लगने वाला है बॉस, ये बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत सारे फॉर्मूले हैं तो इसमें टाइम लगेगा, पहले कह देता हूं। तो आप अन्य अगर पिछले हफ्तों में टाइम बचाया हो तो इसको पिछले वीक से ही शुरू कर सकते हो। लगभग इलेक्ट इस ये कम से कम चार दिन लेगा और ये भी कम से कम तीन से चार दिन लेगा अगर आपने ठीक से प्रिपेयर नहीं कर रखा है तो। ये सात नहीं आठ दिन का काम है, तो सिंसियरली करना पड़ेगा। वीक एट बहुत क्रूशियल है, बहुत ध्यान से करना है, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट वीक जाने वाला है आपका वीक नाइन। मैंने कोशिश की है बीच में ले लिए इंपॉर्टेंट या एंड में, ताकि कुछ वो पोर्शन जिनको याद रखना उनको एंड में लिया है जो कि ट्वेल्थ में है, और बीच में लिए हैवी ड्यूटी वीक्स जैसे week nine current electricity and magnetism. यहां पर अगर आप देखोगे क्वेश्चन बहुत आए हैं लेकिन प्रिपेयर करने में बहुत टाइम नहीं लगेगा। करंट को मुश्किल से तीन दिन लगेंगे और मैग्नेटिज्म तो मैं मानता हूं दो से तीन दिन में आसानी से कर सकते हो प्रिपेयर। अगर आपकी प्रैक्टिस अभी तक मोमेंटम बन चुका है तो बहुत आसानी से दो से तीन दिन में प्रिपेयर हो जाएगा भाई। तो ये वीक नाइन भी बहुत इंपॉर्टेंट वीक है।
राइट। सो नेक्स्ट वीक पे चलते हैं। नेक्स्ट वीक में अगेन दो चैप्टर्स मैंने एक साथ लिए, एक ईएमआई एक एसी ऑल्टरनेटिंग करंट, ठीक है। ईएमआई को आप तीन दिन दीजिएगा, ज्यादा मत दीजिएगा, और इतने ही दिन यहां पर आप एसी को दीजिएगा। सर एक दिन बच गया, मुझे पता है आगे से आपका कुछ बैकलॉग हुआ होगा, तो दस नंबर ही वीक में मैंने एक दिन एक्स्ट्रा छोड़ दिया है, ताकि अगर आपके पास कुछ बैकलॉग हो तो आप उसको ले लें। नहीं है, सब सही चल रहा है तो रिवाइज कर लें प्लीज, क्योंकि दस हफ्ते हो चुके हैं, आप टेंथ वीक पे चल रहे हो, तो पहले तीन वीक का जो आपने पढ़ा है उसको एक बार उठाइए, ब्रश अप कर लीजिए। इस प्लान में एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, आपको वीकली बार बार उठा करके पुरानी चीजें भी साथ साथ लेते हुए चलना पड़ेगा, तो ही आप एक्सेल करोगे, वरना गड़बड़ हो सकती है दोस्त। नेक्स्ट वीक इलेवन, अगेन इसमें एक छोटी यूनिट एक बड़ी यूनिट मैंने ली है, एक रे ऑप्टिक्स को ले लिया है इंस्ट्रूमेंट्स के साथ और ईएम वेव्स ले लिया है। लेकिन इस वीक का भी आप वेटेज देखोगे तो लगभग बीस क्वेश्चन वेटेज है दो हज़ार चौबीस के हिसाब से। ईएम वेव्स कहने को एक दिन में प्रिपेयर हो जाता है, एक दिन में प्रिपेयर हो जाता है, लेकिन हर शिफ्ट में एक क्वेश्चन है तो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। रे ऑप्टिक्स आपका तीन से चार दिन खाएगा मित्र, तीन से चार दिन खाएगा, लेकिन मैंने इसको यहां रखा है, यहां पर आपके पास एक से दो दिन का फिर बफर छोड़ा है, कारण आपको बता चुका हूं। अगर आगे कुछ वीक में टाइम ज्यादा लग गया तो परेशान मत होना, आगे यहाँ टाइम है, यहां पर आप उसको कर सकते हो। या फिर बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि दस हफ्तों में बहुत इंपॉर्टेंट चीजें हम कर चुके हैं, तो उनका रिवीजन यहां पर हो जाएगा। तो यहां पर आप उस एक से दो दिन का जो आपके पास बफर है, उस बफर को इस्तेमाल करके आप उस बफर को इस्तेमाल करके आप उस रिवीजन को कर सकते हो, ठीक है। तो इसलिए एक से दो दिन का बफर मैंने यहां पर छोड़ा है। इससे ज्यादा टाइम मत लगाना दोस्तों, अगर इससे ज्यादा टाइम आप लगा रहे हो तो फिर गड़बड़ हो जाएगी, फिर ये प्लान आपके लिए वर्क नहीं करेगा या कोई प्लान आपके लिए वर्क नहीं करेगा। प्लान तभी वर्क करता है जब आप डेडिकेटेडली काम करते हो। तो अगर आपका डेडिकेशन ही गड़बड़ होगा तो सब गड़बड़ हो जाएगा। तो इसलिए प्लीज बहुत ही सीरियसली सिंसियरली डेडिकेशन के साथ करेंगे तो अभी भी मंजिल तक पहुंच सकते हैं, वरना तो भैया अब दिल्ली बहुत दूर है, चाहे वो एनआईटी दिल्ली हो चाहे वो आईआईटी दिल्ली हो, राइट। सो नेक्स्ट पार्ट मैंने लिया है वेव ऑप्टिक्स। अब वेव ऑप्टिक्स को मैंने वेव के साथ इसलिए नहीं डाला क्योंकि हम अब वीक ट्वेल्व पे पहुंच चुके हैं, तो ट्वेल्व पे पहुंच चुके हैं तो एसएचएम वेव पढ़े लगभग छह हफ्ते हो चुके थे, एक डेढ़ महीना जिसको आप कह सकते हो। तो आपके पास वापस से टाइम है इसको ब्रशअप करने का। जब आप वेव ऑप्टिक्स पढ़ें तो एक बार वेव्स को वापस से रिवाइज कर लें। अगर आपने वेव को यहां वापस से रिवाइज कर लिया ना तो आपका वेव्स ही बढ़िया हो जाएगा और वेव ऑप्टिक्स तो यूं चुटकियों में सॉल्व हो जाएगा। तो मैं मान के चलता हूं यहां पर आप एक से दो दिन देने वाले हैं बस, और वेव ऑप्टिक्स से आप देख सकते हैं कितने सारे क्वेश्चन आए। इसमें वेव ऑप्टिक्स आसानी से प्रिपेयर हो जाता है और बहुत ही फंडामेंटल क्वेश्चन पूछे जाते हैं जो कि बहुत आसानी से सॉल्व हो रहे हैं, कोई यहां पर इफ एंड बट है ही नहीं। इस बात को समझिएगा प्लीज, जेईई मेन लेवल पर क्वेश्चन डिफिकल्ट नहीं आ रहे हैं, अगर आप 2024 या 23 या 22 या 21 किसी को भी देख लें तो पेपर बहुत आसान आ रहा है। तो गेम जो है वो है सब्जेक्ट कवरेज का, वाइड कवरेज होनी चाहिए। गेम है प्रैक्टिस का, गेम है गलतियां कम करने का या नहीं करने का। प्रॉब्लम क्या है, वहां जाकर के स्टूडेंट घबरा जाता है, उसका सब्जेक्ट कवरेज प्रॉपर नहीं है या उसका रिवीजन ठीक तरह से नहीं हुआ है, इस वजह से वो वहां जाकर के गलतियां कर रहा है या उतने नंबर नहीं ला रहा जितना कि लाना चाहिए। तो सेल्फ कॉन्फिडेंस, तो इस प्लान के साथ आप चल रहे हैं, मैं आपको 100% गारंटी से कह सकता हूं आप बहुत बढ़िया तरीके से चीजों को कर रहे होंगे। Next, dual nature of radiation, atom, nuclear, modern physics वाला पोर्शन, इसको जानबूझ के मैंने ट्वेल्थ वीक में रखा है क्योंकि यहां पर याद रखने वाली चीजें बहुत सारी हैं। तो एंड ऑफ दी आप रखोगे तो आपको दोबारा बहुत ज्यादा टाइम रिवाइज करने के लिए नहीं मिलेगा, ना ही आप दे पाओगे, ना ही आपको जरूरत होगी, क्योंकि एंड में ले लिया है। फर्स्ट सेकंड वीक में रखता तो बहुत सारी चीजें भूल जाता, तो फिर मुझे वापस से उतने टाइम दोबारा देना पड़ता। तो स्टार्टिंग के वीक्स में पेन चलाने वाला काम करने की कोशिश की है, लास्ट की वीक्स में याद रखने वाली चीजें करने की कोशिश मैंने की है, राइट। नेक्स्ट वीक पे चलते हैं। तो नेक्स्ट वीक में अगेन एक लाइट मॉडल रखा है, सेमीकंडक्टर और एक्सपेरिमेंटल Physics. अगर आप यहां पे देखें तो सेमीकंडक्टर को दो दिन में, एक्सपेरिमेंटल स्किल को वैसे तो अलग से कुछ प्रिपेयर करने की जरूरत नहीं है, मैक्सिमम एक दिन। वैसे भी थर्टींथ वीक आते आते धीरे धीरे आपका क्या होगा, पेशेंस लेवल कम होता चला जाएगा। The moment you end up to the end, आपका पेशेंस लेवल कम होता जाएगा। पेशेंस जैसे जैसे कम होता जाएगा ना, नई चीज सीखने में उतना डर लगेगा, उतनी ज्यादा एंजाइटी होगी, तो वैसे ही घबरा रहे होंगे आप, ठीक है। तो इसीलिए मैंने छोटे छोटे टॉपिक्स एंड में रखे हैं। और यहीं पर आप अगेन जैसे मैंने आपको बोला you have to learn and revise, तो यहां पे आप यहां वो रिवीजन वाला पार्ट भी लेते चलिएगा, राइट। सो ये ये था अभी तक हमें क्या करना चाहिए। अब सर करे कैसे, किस हफ्ते कितने चैप्टर करने चाहिए, किस तरह से करनी चाहिए, ये तो बता दिया सर आपने। अब इनको मैं करूं क्या? तो आप लोगों के लिए कोटा मेंटर्स ने दो बहुत इंपॉर्टेंट काम कर रखे हैं भाई। जो लोग एक डेडिकेटेड प्लान चाहते हैं कि सर हर दिन मुझे कितना पढ़ना है, इसको फर्दर और आप डिसाइड कर दो, मेरे बस का नहीं है, मैं इतना समझ चुका हूं अपने आप को कि मैं इतना मोटिवेटेड नहीं हूं या मैं इतना डेडिकेटेड नहीं हूं, मैं करना तो चाहता हूं, मैं कर तो सकता हूं, लेकिन कोई लगातार डंडा लगाता रहे या मुझे बता दे भैया तू तो इतना ही पढ़ ले आज, बस एक प्लान दे दे और प्लान को मुझसे फॉलो करवाए। तो ऐसे लोगों के लिए हमने एक हमारा एक रैपिड लर्निंग कोर्स स्टार्ट किया है, जिसको शॉर्ट फॉर्म में दुनिया क्रैश कोर्स कहती है। इसका नाम है जीत। जीत कोर्स लगभग 90 से 95 डेज चलने वाला है, अगेन तीन महीने के आसपास। और इस कोर्स की खास बात क्या है, इस कोर्स की बहुत सारी खास बातें हैं। सबसे पहली खास बात क्या है, एंड तक सुनिएगा, बहुत सारी इंपॉर्टेंट बातें आपको बताने वाला हूं और आप लोगों के लिए एक सरप्राइज भी है। तो 90 टू 95 डेज का ये कोर्स चलेगा।
और हर सब्जेक्ट के अंदर लगभग 85 से 90 लेक्चर्स लिए जाएंगे। बहुत ही डिटेल्ड के अंदर हर चीजें डिस्कस की जाएंगी, स्पेसिफिकली जो कि मेंस में जरूरत है। लगभग 10,000 प्लस क्वेश्चन प्रैक्टिस कराई जाएगी। 10,000 से ज्यादा क्वेश्चन प्रैक्टिस करा देंगे आपको 90 दिनों में। अंदाजा लगा लेना पर डे कितने क्वेश्चन हो रहे हैं। एक बड़ा अच्छा वेटेज बनने वाला है यहां पर। 10,000 प्लस क्वेश्चंस हम आपके साथ लेकर के कर रहे होंगे, और हम नहीं आप कर रहे होंगे, ठीक है। बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, मैं नहीं करके बताऊंगा, आप करके दिखाएंगे, आपसे करवाएंगे। इसके अंदर हमारा जो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सीक्रेट वेपन है जो कि वो बहुत ही जबरदस्त काम करता है, जिसको हम मेंटरशिप या जीएमपी कहते हैं, वो भी आप लोगों को मिलेगी। साथ ही साथ एक और स्पेशल टूल है, वो है माइंडसेट मेंटरशिप। हम हर स्टूडेंट को एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वीकली इंटरेक्शन देंगे कुछ स्टैंडर्ड चीजों के साथ, ठीक है। 100% रिवील नहीं करूंगा, लोग कॉपी कर लेते हैं हमारे को बहुत जल्दी, बट अच्छी बात है अगर वो अच्छे के लिए ही कॉपी कर रहे हैं तो, और बच्चों को अच्छी चीज पहुंचा रहे हैं तो हमें कोई दिक्कत नहीं है। हम चाहते हैं हर कोई अच्छी एजुकेशन दे और हर बच्चे को अच्छी एजुकेशन मिले, अफोर्डेबल एजुकेशन मिले। सो, हम एक माइंडसेट ट्रेनिंग देंगे कि जेई के अंदर पेपर में जाते वक्त वीक ऑन वीक कैसे माइंडसेट रखना चाहिए, वो माइंडसेट को पेपर में कैसे यूज करना चाहिए, कैसे आप अपने माइंडसेट को प्रॉपर ट्रेन करके अपने एटीट्यूड को अच्छा कर करके जेई में अपने परसेंटाइल को जो कि 93, 94 पर स्टक हो सकता है, 98, 99 तक पहुंचा सकते हैं। और वो उनसे बेहतर कौन बता सकता है जिन्होंने वो किया है, जिन्होंने वो प्रॉब्लम फेस की है जो कि आप करते हैं, तो वो हम हैं और आप ही के जैसे आपकी सीनियर्स हैं। तो हाँ, उनसे आप लोगों का इंटरेक्शन, ये माइंडसेट ट्रेनिंग होने वाली है। तो बहुत ही शानदार काम इस माइंडसेट ट्रेनिंग के अंदर होगा। तो वो सारे स्टूडेंट जो इस कोर्स को ज्वाइन करना चाहते हैं, आप लोगों के लिए ये कोर्स टेंथ ऑफ अक्टूबर से स्टार्ट हो रहा है भाई। ऑन ऐप होगा, ऑनलाइन है, ठीक है। मॉर्निंग आवर्स में क्लासेस लगाएंगे, शाम को आपका मेंटरशिप सेशन, प्रैक्टिस सेशन होगा। फीस क्या है, तो इतनी सारी चीजें, ठीक है। वैसे तो बहुत वैल्यू है, उसकी कोई वैल्यू लगा नहीं सकते, लेकिन इस कोर्स की फीस है two four double nine, two four double nine rupees. But जो अभी इनरोल कर रहा है उन लोगों, अगर आप यहां पर हमारा एक कोड है जी टू फिफ्टी, ठीक है, अगर आप उस कोड को यूज करते हैं तो कोड को यूज करने के बाद ये जो फीस है ये वन ट्रिपल नाइन हो जाएगी। If you use this code, तो इस कोड को यूज करने के बाद आपकी जो फीस है वो वन ट्रिपल नाइन के बराबर हो जाएगी। तो आप सबसे रिक्वेस्ट रहेगी कि अगर आप चाहते हैं इस कोर्स में एनरोल करना तो आप इस कोर्स में एनरोल कर सकते हैं। This is jee 1500। ये पहले 1500 बच्चों के लिए फाइव हम यहां पर एक डिस्काउंट दे रहे हैं, ठीक है, एक बेनिफिट दे रहे हैं। सर मैं नहीं कर सकता, मैं अफोर्ड नहीं कर सकता, तो कोई बात नहीं, आप लोगों के लिए भी एक बहुत इंपॉर्टेंट सीरीज हम ले रहे हैं जिसका नाम है फाइनल 30।
कि सर बस मुझे तो कोई चीजें सहारा मिल जाए, पार तो मैं अपने आप निकल जाऊंगा, मैं बहुत डेडिकेटेड हूं। तो अगर आप बहुत ही डेडिकेटेड हैं तो आप लोगों के लिए हम यूट्यूब पे बहुत ही डेडिकेशन के साथ एक सीरीज ले रहे हैं जिसका नाम है फाइनल थर्टी, जिसके अंदर अगर आप देखोगे तो मैं बहुत सारे चैप्टर्स कवर कर चुका हूं। डीएसटी सर बहुत लंबे समय से उस सीरीज को ले रहे हैं, प्रिंस सर ले रहे हैं, मोहित सर ले रहे हैं, तो उसके अंदर हम सारे चैप्टर्स फाइनल थर्टी के अंदर डिस्कस करेंगे। तो ऐसा जबरदस्ती नहीं है, अगर आप नहीं अफोर्ड कर सकते तो आप उस क्रैश कोर्स को ज्वाइन करें। आप यहां से भी फाइनल थर्टी सीरीज से भी पढ़ सकते हैं और इन सारी चीजों को यूज कर सकते हैं। तो गाइज ये था कैसे आपको रोड मैप बना करके चलना चाहिए, वो रोड मैप मैंने आप लोगों को दिया, इसको फॉलो कीजिए, ठीक है। वेटेज बता दिया है कैसे वेटेज है, कौन कौन से चैप्टर सीक्रेट वेपन्स हैं जिन पर काम करना बहुत इंपॉर्टेंट है। यूजुअली स्टूडेंट ये सोचता है कि रोटेशन ही सबसे बड़ा और सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर नहीं है, उससे ज्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर ग्रेविटेशन है, उससे ज्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर वेव ऑप्टिक्स है, उसके बराबर इंपॉर्टेंट चैप्टर ईएम वेव्स है, उससे ज्यादा important chapter units and measurement है। ये माइंडसेट का खेल है और इनको आसानी से तैयार भी किया जा सकता है। केटीजी बहुत इंपॉर्टेंट हो रहा है, जैसे भी अपन ने एनालिसिस में देखा, और यही लगभग एनालिसिस इस साल भी हमें लगता है कि फॉलो होगा। सो गाइस यहीं पर आज का धन्यवाद कहता हूं आप लोगों का। आपने इस वीडियो को अगर एंड तक देखा है तो प्लीज बताइएगा आपको हमारी तरफ से और क्या मदद की जरूरत है। अगर कोई डाउट्स हैं तो आप इस सेशन के बाद जब आप उसको कंप्लीट करें तो देख सकते हैं और पूछ सकते हैं, ठीक है। कमेंट सेक्शन में बताइएगा अगर आपको कोई और डाउट है तो वो भी हम क्लैरिफाई कर देंगे। Thank you, tata, bye bye, फिर मिलते हैं ऐसे सेशन में। Bye guys.